आज ही सब्सक्राइब कर दें मेरे channel beauty and health tips को और साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए लेटेस्ट वीडियो के अपडेट पाने के लिए और ये बिल्कुल फ्री है।
Hi friends welcome to my YouTube channel beauty and health tips. Friends कैसे हैं आप सब? दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि मेहंदी के अंदर ऐसी किन चीज़ों को मिलाकर अपने बालों पर लगाया जाए कि आपके बालों में मजबूती भी आ जाए और साथ साथ आपके बालों में नेचुरल कलर एंड शाइन भी आ सके। तो आज की वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि वीडियो के एंड में मैं आपको ये भी बताऊंगी कि आपने इसको कैसे और कब कब अपने बालों पर अप्लाई करना है। सो फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ साथ बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए ताकि आपको मेरे लेटेस्ट वीडियो के अपडेट मिल सके। समय से पहले बालों का सफ़ेद होना गंभीर समस्या है और इसके बहुत सारे रीज़न भी हो सकते हैं, जैसे कि हेरिडिटी, यानी कि अगर आपके पेरेंट्स के बाल जो हैं समय से पहले सफ़ेद हो चुके हैं तो आपके भी बाल जो हैं समय से पहले सफ़ेद हो जाते हैं। सेकेंड रीज़न ये है कि एनवायरनमेंट पोल्यूशन इसके लिए बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल है, क्योंकि इतना ज़्यादा पोल्यूशन बढ़ गया है कि हमारे बालों पर सीधा इफेक्ट उसका पड़ता है। तो इसलिए आप कोशिश कीजिए कि जब भी आप बाहर जाते हैं तो अपने बालों को अच्छे से दुपट्टे से कवर करके जाएं। थर्ड रीज़न ये है कि बहुत सारे जो है केमिकल से भरे हुए प्रोडक्ट मार्केट में मिलते हैं जो कि आप लाकर अपने बालों पर अप्लाई करते हैं, जिसकी वजह से आपके हेयर जो हैं और भी ज़्यादा डैमेज हो जाते हैं, बालों की नेचुरल शाइन ख़त्म हो जाती है, नेचुरल कलर गायब हो जाता है। इनकरेक्ट डाइट लेने की वजह से भी आपके बालों पर बहुत ज़्यादा बेकार जो है असर पड़ता है, यानी कि अगर आप गलत खाना खा रहे हैं, गलत डाइट ले रहे हैं, फ्राइड फूड खा रहे हैं तो आपके बालों पर उसका इफेक्ट होगा, क्योंकि अगर आप जो भी कुछ खा रहे हो, अगर आपकी हेल्थ पर उसका इफेक्ट हो रहा है तो आपके हेयर्स भी आपकी बॉडी का ही पार्ट है, तो वो बाल जो हैं आपके वो ख़राब होना स्टार्ट हो जाते हैं, डैमेज हो जाते हैं, शाइन ख़त्म हो जाती है, नेचुरल कलर गायब हो जाता है। तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, मैं आपको एक रेमेडी बता रही हूँ जिसको फॉलो करके आप अपने सफ़ेद बालों को जड़ से काला कर सकते हैं। इस रेमेडी के लिए हमें एक क्लीन बॉल लेना है, उसके अंदर आपने चार चम्मच मेहंदी का पाउडर लेना है। मेहंदी का पाउडर मैं वही कह रही हूँ दोस्तों जो आप घर पे हाथों पे लगाती हैं लेडीज़, उस मेहंदी की बात कर रही हूँ। आप हर्बल मेहंदी ले लीजिए, चार चम्मच हर्बल मेहंदी लीजिए, चार चम्मच इसके अंदर आंवला पाउडर डालिए और चार ही चम्मच आपने इसके अंदर रीठा पाउडर डालना है। और इसके अंदर आपने खट्टी दही या फिर छाछ डालकर इसको अच्छे से पेस्ट बना लेना है। ज़रूरत के अकॉर्डिंग आप इसके अंदर थोड़ा सा पानी भी ऐड कर सकते हैं। इस हेयर मास्क को बनाकर आप एक घंटे के लिए रख दीजिए ताकि जो हरी मेहंदी है उसका कलर पूरी तरह से अच्छे से मिक्स हो जाए एक दूसरे के साथ, आंवला पाउडर के साथ, रीठा पाउडर के साथ, ताकि इन सारी चीज़ों का जो असर है वो समा जाए, एक हो जाए। आपने फिर एक घंटे के बाद इस पैक को अच्छे से मिक्स करते हुए अपने बालों पर जड़ से लेकर बालों के एंड तक यानी कि लेंथ तक इसको अप्लाई करना है और एक बन बना लेना है। दो ढाई घंटे तक आपने इस हेयर पैक को अपने बालों पर अप्लाई करके रखना है। उसके बाद नॉर्मल पानी से अपने हेयर को वॉश कर लेना है। अगर आप हेयर शैम्पू यूज़ करना चाहते हैं तो आप कोई भी हर्बल शैम्पू भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आप इस हेयर मास्क को वीक में एक बार फॉलो करते हैं या पंद्रह दिन में एक बार फॉलो करते हैं तो आपके सफ़ेद बालों की समस्या जो है जड़ से ख़त्म हो जाएगी। आपके बाल जो है आप नोट करोगे कि धीरे धीरे जो है नेचुरल कलर देने लगे हैं, नेचुरल शाइन करने लगे हैं आपके हेयर्स। तो फ्रेंड्स, ये थी एक बहुत ही इफ़ेक्टिव रेमेडी, एक इजी रेमेडी जो आप घर पर आसानी से फॉलो कर सकते हो। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक दीजिए और कमेंट सेक्शन पर कमेंट करके ज़रूर ज़रूर बताएं कि आपको मेरी वीडियोस कैसी लगती हैं। वीडियो पसंद आने पर व्हाट्सएप, Facebook, ट्विटर पर शेयर करें और आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। Thank you for watching. Stay happy and healthy. Bye bye.